जय हिंद दोस्तों, आज हम लोग बात करते हैं भारत के प्रथम पुरुष के बारे में, ठीक है। वो कौन-कौन से व्यक्ति हैं जिन्होंने पहली बार कौन-कौन सा उच्च काम किया है, ठीक है, कौन-कौन से पद धारण किए हैं, उनको प्रदान किया गया है, कौन-कौन सा पद उनको प्रदान प्रदान किया गया है, ठीक है, इसके बारे में बात करते हैं, ठीक है। आपको मैं इसको याद करने का एक संक्षिप्त रूप, जिसको शॉर्ट तरीका बोला जाता है, वो मैं समझा दूंगा, जिसे आप एक बार ध्यान से देख लेंगे तो आप कभी नहीं भूलेंगे, ठीक है। तो चलिए पहले इसके जो जो हैं उनके पहले उनके बारे में जान लेते हैं कि कौन क्या थे। उनके बारे में जानने के बाद मैं आपको लास्ट में एक ऐसा तरीका बताऊंगा जिससे आपका पूरा याद हो जाएगा और आप भूलिएगा नहीं। रट रट के याद करने वाला प्रोसेस यहाँ पे ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। रट कर याद नहीं करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो चलिए देखते हैं, पहले जान लेते हैं ना कि कौन क्या चीज़ है, उसके बाद हमको याद करने का जो तरीका है उसमें सहूलियत मिलेगी, ठीक है। तो आइए सबसे पहले जानते हैं कि गवर्नर जनरल, ठीक है, भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे, ठीक है। देखिए अगर इसमें से आपको याद है तो क्या कीजिए कि आप comment बॉक्स में आंसर देते रहिए, ताकि क्या होगा कि अभी आपका दोबारा से आपका रिपीट होगा तो आपको पूरा याद हो जाएगा, ठीक है। चलिए पहला है भारत के गवर्नर जनरल के बारे में बताना है तो वो कौन सा है, ठीक है। चलिए पहला जो गवर्नर जनरल है वो लॉर्ड क्या है, उनका नाम जो है लॉर्ड विलियमसन, लॉर्ड विलियमसन, ठीक है, बोरिक, लॉर्ड विलियमसन बोरिक है। चलिए वो बोरिक महाशय हैं। चलिए पहला देख, चलिए अगला देखिए, अगला जो है भारत का अंतिम गवर्नर जनरल और प्रथम वायसराय कौन है, ठीक है, इनके बारे में बताना है। तो वो जो व्यक्ति हैं लॉर्ड कैनिन, लॉर्ड कैनिन, ठीक है। अगला देखिए, अगला है अंतिम वायसराय कौन सा है। अंतिम वायसराय पूछा जा रहा है, प्रथम वायसराय जो है वो लॉर्ड कैनिन है और उसके बाद अंतिम वायसराय पूछा जा रहा है, तो अंतिम वायसराय कौन सा है, तो अंतिम वायसराय है लॉर्ड माउंटबेटन, लॉर्ड माउंटबेटन, ठीक है। आज़ादी के समय यही हमारे वायसराय थे, इन्हीं के देखरेख में हमको आज़ादी मिली थी, ठीक है। उसके बाद स्वतंत्र भारत का प्रथम गव-, प्रथम जो है गवर्नर जनरल कौन बना था। स्वतंत्र भारत जब हुआ था उसके बाद प्रथम, प्रथम जो है गवर्नर जनरल कौन बना था, ठीक है। वो प्रथम जो गवर्नर जनरल बना था उनके बारे में बताना है, ठीक है। जल्दी से जल्दी आप लोग आंसर देते चलिए, ठीक है। प-, स्वतंत्र भारत का प्रथम जो गवर्नर जनरल था वो कौन था, तो वो भी था लॉर्ड माउंटबेटन ही थे। कौन थे? लॉर्ड माउंटबेटन थे, ठीक है, माउंटबेटन थे। चलिए अगला देखिए, अगला है स्वतंत्र भारत की प्रथम तथा अंतिम गवर्नर जनरल, वो कौन से व्यक्ति है? स्वतंत्र भारत के जो प्रथम और अंतिम, ठीक है, दोनों है, स्वतंत्र भारत की प्रथम और अंतिम गवर्नर जनरल। उसके बाद गवर्नर जनरल नहीं बनाया जाता है, ठीक है। उसके बाद गवर्नर जनरल की उपाधि मतलब इसकी पद को समाप्त कर दिया गया है। तो वो कौन सा है उसके बारे में बताना है। तो वो जो है चक्रवर्ती राजगोपालचारी, वो कौन से व्यक्ति है? चक्रवर्ती वर्ती है, ठीक है, चक्रवर्ती राजगोपालचारी, चक्रवर्ती राजगोपालचारी है, ठीक है, राजगोपालचारी है। उसके बाद प्रथम राष्ट्रपति के बारे में आप जानते हैं, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, राजेंद्र प्रसाद। चलिए पहले समझ लेते हैं, उसके बाद हम शॉर्ट तरीका पे बात करेंगे, ठीक है ना। चलिए प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति कौन है? प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति कौन है उनके बारे में बताइए। डॉक्टर जाकिर हुसैन, डॉक्टर जाकिर हुसैन। चलिए अगला देखिए, अगला क्या है? प्रथम उपराष्ट्रपति कौन है? प्रथम उपराष्ट्रपति के बारे में बताना है, तो वो कौन सा है, याद भी होगा आपको, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, सर्वपल्ली राधाकृष्णन, राधाकृष्णन, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। अब चलिए प्रथम प्रधानमंत्री के बारे में जानते हैं, वो प्रथम प्रधानमंत्री कौन है? डॉक्टर जवाहरलाल नेहरू। कौन है? पंडित जवाहरलाल नेहरू, पंडित जवाहरलाल नेहरू जी थी, ठीक है। चलिए आगे चलिए, अब प्रथम उप प्रधानमंत्री प्लस गृह मंत्री दोनों के बारे में पूछा जा रहा है, ठीक है। प्रथम उप प्रधानमंत्री और गृह मंत्री उसके बारे में बताना है, ठीक है। उसके वो कौन थे? तो वो थे आ, सरदार वल्लभ भाई पटेल। कौन थे व्यक्ति? तो वो थे सरदार वल्लभ भाई पटेल, ठीक है, सरदार वल्लभ भाई पटेल, ठीक है। ये प्रथम उप प्रधानमंत्री थे और गृह मंत्री थे। उस समय देश के गृह मंत्री और उप प्रधानमंत्री दोनों यही व्यक्ति थे, ठीक है। चलिए आई होप इतना समझ में आ गया होगा। चलिए आगे देखते हैं। चलिए शिक्षा मंत्री के बारे में जानते हैं। तो भारत के प्रथम जो शिक्षा मंत्री थे doctor Abdul doctor A P J Abdul Kalam, doctor A P J Abdul Kalam, doctor A P J Abdul Kalam थे, वो शिक्षा मंत्री थे, ठीक है। अब चलिए, अब केंद्रीय मंत्रिमंडल मंडल से इस्तीफा देने वाले व्यक्ति का नाम बताना है आपको। केंद्रीय जो मंत्रिमंडल होता है उसे वो कौन से व्यक्ति थे, कौन से महापुरुष थे जिन्होंने इस्तीफा दिया था, ठीक है। इसके बारे में आप बताइए, जल्दी से जल्दी कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए, ठीक है। तो वो थे, कौन थे? वो थे श्यामा प्रसाद मुखर्जी, श्यामा प्रसाद, श्यामा प्रसाद मुखर्जी, ठीक है। 1950 ईस्वी में ये इस्तीफा दिए थे। 1950, हमारा देश कब आज़ाद हुआ था? 1947 में आज़ाद हुआ था, ठीक है, लेकिन ये इस्तीफा दिए थे 1950 ईस्वी में। चलिए प्रथम चीफ ऑफ एयर स्टाफ, ठीक है, भारत के वो कौन से व्यक्ति हैं जो प्रथम चीफ एयर स्टाफ बने थे, ठीक है। जल्दी से जल्दी आप लोग आंसर दीजिए, ठीक है। भारत के वो कौन से व्यक्ति है जो चीफ ऑफ स्टाफ बने थे?
ठीक है, वो सर थॉमस थे। कौन थे? सर थॉमस, ठीक है। वो कौन से व्यक्ति थे? सर थॉमस वो व्यक्ति थे जो चीफ स्टाफ बने थे, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं, सर थॉमस है वो एयर मार्शल थे, ठीक है ना, वो एयर मार्शल भी थे, air marshal sir Thomas, air marshal, ठीक है। उसके बाद चलिए अब देखते हैं, अब देखिए अगला है, सॉरी मार्शल, ठीक है ना। अब चलिए देखिए अगला जो है प्रथम वायुसेना अध्यक्ष कौन सा है। प्रथम जो वायुसेना के अध्यक्ष है उसके बारे में बताना है। प्रथम जो वायुसेना अध्यक्ष जो थे, ठीक है, वो थे वो थे एयर मार्शल एस मुखर्जी। वो थे कौन थे? Air marshal air marshal air marshal Mukherjee, air marshal, ठीक है, मार्शल एस मुखर्जी, मुखर्जी, ठीक है, मुखर्जी थे। अब चलिए आगे देखिए, प्रथम नौसेना के अध्यक्ष कौन थे, वो भी पुरुष में बताना है, ठीक है। प्रथम नौसेना के अध्यक्ष कौन थे वो बताइए। प्रथम नौसेना के जो अध्यक्ष थे वाइस एडमिरल आर डी कट, कटारी, कटारी, ठीक है, R D R D Katari, Katari. चलिए उसके बाद चलिए अगला देखिए, अगला है प्रथम चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ। प्रथम चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के बारे में बताना है। तो जो प्रथम चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है वो कौन है, उनके बारे में बताइए। तो प्रथम चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो हैं उनका नाम है जनरल एम राजेंद्र सिंह। उनका नाम क्या है? उनका नाम है जनरल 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 एम, ठीक है, जनरल एम, जनरल एम है, ठीक है। क्या नाम है? जनरल एम, ठीक है। एक बार फिर से चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है ना, जनरल एम उनका नाम हो गया। एक बार ध्यान से देखिए। चलिए अगला देखते हैं, प्रथम चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो है वो है general M star M Rajendra Singh, Rajendra Rajendra Singh, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। अब अगला है स्वतंत्र भारत का प्रथम कमांडर इन चीफ। तो जो कमांडर एंड चीफ थे उनके बारे में बताना है। तो जो कमांडर एंड जो चीफ है, चीफ थे उनका नाम जल्दी से जल्दी comment बॉक्स में आंसर दीजिए, ठीक है। उसके बाद मैं आपको इसका पूरे का शॉर्ट तरीका बताने बताने वाला हूँ, ठीक है। तो वो थे जनरल करियप्पा। वो कौन थे व्यक्ति थे? जनरल करियप्पा, करियप्पा। चलिए अब प्रथम फील्ड मार्शल, देखिए प्रथम जो फील्ड मार्शल है वो कौन थे, इनके बारे में बताइए। तो जो प्रथम फील्ड मार्शल है, प्रथम फील्ड मार्शल वो कौन से हैं उनके बारे में बताना है। जो प्रथम फील्ड मार्शल थे वो मनिक सौ थे, मनिक मनिक सौ, ठीक है, मनिक सौ थे, ठीक है। उसके बाद देखिए लोकसभा का प्रथम अध्यक्ष कौन था, इनके बारे में बताइए। लोकसभा का प्रथम अध्यक्ष कौन था? तो जो लोकसभा का प्रथम अध्यक्ष था वो था गणेश वासुदेव मावसंकर, ठीक है। क्या था नाम उसका?
गणेश वासुदेव मावशंकर, मावशंकर जी थे, ठीक है। अब चलिए, भारत का प्रथम चुनाव आयुक्त कौन, मतलब कौन से व्यक्ति थे? भारत के प्रथम जो चुनाव आयुक्त थे वो कौन से व्यक्ति थे, उनके बारे में बताइए, जल्दी से जल्दी बताइए। तो वो थे सुकुमार सेन, ठीक है। चुनाव आयुक्त जो थे वो थे सुकुमार सेन। उस व्यक्ति का क्या नाम था? सुकुमार सेन, ठीक है, सुकुमार, सुकुमार सेन, ठीक है, सुकुमार सेन। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन जो है, अगला क्वेश्चन जो है स्वतंत्र भारत में जन्मे, सॉरी ये है, अगला क्वेश्चन यहाँ है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन ये रहा, ये क्वेश्चन है। देखिए प्रथम मुख्य न्यायाधीश, भारत के प्रथम, क्वेश्चन ध्यान से देखिए, भारत में प्रथम मुख्य न्यायाधीश जो थे वो कौन से व्यक्ति थे, उनके बारे में बताना है। तो वो व्यक्ति का नाम क्या था? हरि हीरालाल जे कनिया, हीरालाल जे कनिया। वो व्यक्ति का नाम क्या था? हीरालाल जे कनिया। आंसर हम लिखते चलते हैं, हीरालाल जे कनिया, हीरालाल जे कनिया। कनिया जो है, कनिया नहीं समझिएगा, वो कनिया जो गांव देहात की होती है वो कनिया नहीं, वो हीरालाल जे कनिया नाम है, ठीक है। स्वतंत्र भारत में जन्मे प्रथम भारतीय न्यायाधीश कौन है, इनके बारे में बताना है। स्वतंत्र भारत में जो जन्मे प्रथम न्यायाधीश जो कौन है उनके बारे में बताइए। तो वो जो है न्यायमूर्ति सरोस होमी, न्यायमूर्ति सरोस होमी कपाड़िया, न्यायमूर्ति सरोस, सरोस होमी, सरोस होमी कपाड़िया, होमी कपाड़िया, ठीक है। चलिए अगला देखिए, अगला है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में प्रथम भारतीय न्यायाधीश, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में प्रथम भारतीय जो न्यायाधीश है वो कौन से हैं? तो वो जो हैं डॉक्टर नागेंद्र सिंह। कौन से हैं? डॉक्टर नागेंद्र सिंह, नागेंद्र सिंह। चलिए डॉक्टर नागेंद्र सिंह है। चलिए अगला देखिए, अगला है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में प्रथम न्यायाधीश। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में जो प्रथम न्यायाधीश है वो कौन से है? बेनेगल, बेनेगल रामा राव, ठीक है। वो जो व्यक्ति है बेनेगल रामा राव, बेनेगल रामा राव, रामा राव, ठीक है। वो जो व्यक्ति है बेनेगल रामा राव। चलिए आज इतना ही रहने देते हैं। अब इसको याद करने का तरीका हम आपको बताते हैं, ठीक है। अब देखिए एक से हम लोगों ने चौबीस तक पढ़ा, ठीक है। पहले एक बार रिवीजन कर ले तो उसके बाद तरीका देख आ, समझते हैं। चलिए अगला है भारत के प्रथम गवर्नर जनरल लॉर्ड विलियम बेंटिक है, ठीक है। उसके बाद अंतिम वाइस अंतिम अंतिम गवर्नर जनरल प्लस प्रथम वायसराय वो कौन है? लॉर्ड कैनिंग। अंतिम वायसराय कौन है? भारत का प्रथम व्यक्ति अंतिम वायसराय जो है लॉर्ड माउंटबेटन है। स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन। उसके बाद स्वतंत्र भारत की प्रथम अंतिम गवर्नर जनरल चक्रवर्ती राजगोपालचारी। भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति डॉक्टर जाकिर हुसैन, प्रथम उपराष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्ण सरदार डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। उपराष्ट्रपति यही ना है? हाँ यही होना चाहिए। comment में कीजिए तो आंसर दीजिए तो।
ठीक है, डॉक्टर सरपल डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। उसके बाद प्रथम प्रधानमंत्री जो है पंडित जवाहरलाल नेहरू, प्रथम उप प्रधानमंत्री प्लस गृह मंत्री जो है सरदार वल्लभ भाई पटेल है, ठीक है। उसके बाद आइए शिक्षा मंत्री जो है डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी हैं। केंद्रीय मंत्रिमंडल से इस्तीफा देने वाले व्यक्ति श्यामा दास श्यामा प्रसाद मुखर्जी जी जी हैं, जो जिन्होंने 1950 ईस्वी में इस्तीफा दिया था, वो भी उन्नीस सौ सैंतालीस में हमारा देश आज़ाद हुआ था, उसके तीन साल बाद दिया था। प्रथम chief of air marshal staff sir Thomas air marshal है। उसके बाद वायुसेना के प्रथम वायुसेना जो अध्यक्ष है एयर मार्शल एस मुखर्जी जो है। प्रथम नौसेना के जो अध्यक्ष है आर डी कटारिया जो है, कटारी जो है। उसके बाद प्रथम चीफ ऑफ एयर मतलब आर्मी स्टाफ है जनरल एम राजेंद्र सिंह जो है। प्रथम भारत का सॉरी स्वतंत्र भारत का प्रथम commander in chief general Kataria general क्या है कटारिया। उसके बाद प्रथम फील्ड मार्शल जो है मनिक सौ है। लोकसभा का प्रथम अध्यक्ष गणेश वासुदेव मावशंकर है। उसके बाद भारत का प्रथम चुनाव आयुक्त सुकुमार सेन जी ने, मतलब सुकुमार सेन जी है, ठीक है। प्रथम मुख्यमंत्री मुख्य न्यायाधीश जो है हरिहीरालाल जे कनिया है। स्वतंत्र भारत में जन्मे प्रथम भा, भारतीय न्यायाधीश सरोस सरोस हो, आ, क्या है सरोस होमी कट, आ, कमा, कटारिया है, क्या है कटारिया, ठीक है, कटारिया है होना चाहिए, कटारिया होगा। चलिए चल उसके बाद है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में प्रथम भारतीय न्यायाधीश जो है डॉक्टर नागेंद्र सिंह है। उसके बाद अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में प्रथम न्यायाधीश, ठीक है, भारतीय न्यायाधीश, ये अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में प्रथम जो है न्यायाधीश, ये प्रथम भारतीय न्यायाधीश, ठीक है, ये है बेनेगल रामाराव, ठीक है। चलिए ये दोनों समझ गए, एक बार देख लीजिए ध्यान से, आप समझ गए इसे आप। <clears throat> भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, चलिए ये समझ गया। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में प्रथम भारतीय न्यायाधीश अध्यक्ष और ये प्रथम न्यायाधीश थे, थे, ठीक है। चलिए इतना समझ गए। अब चलिए आप, मैं आपको बता रहा हूँ कि याद कैसे करना है आपको। देखिए इतना रिलेशन याद करने में दिमाग में खिचड़ी बन जाएगा। कितना है टोटल प्रथम जो है वो पचास या पचास के आसपास है, ठीक है। तो पचास का नाम याद रखना, कौन से पोस्ट पे है उनको नाम याद रखना, वो बहुत ही डिफ़िकल्ट काम है और ये याद नहीं रहता। आज याद कीजिए, दो चार दिन के बाद, एक महीना के बाद भूल जाइएगा, ठीक है। तो याद कैसे करना है वो देखिए, आपको क्या करना है, इसमें कनेक्शन जोड़ना है, जैसे गवर्नर जनरल और उसके बाद लॉर्ड विलियम बेंटिक, ठीक है। अब आपको कनेक्शन कैसे जोड़ना है, दो चीज़ का रिले-, रिलेशन अपने आसपास के परिवेश से कीजिए। जैसे हमारे आसपास में कोई ऐसा वस्तु है जो हमको याद रहता है, या गाना के तौर पे याद कर लीजिए ना, कि मतलब कोई गाना जैसे आपको याद हो, उस गाना से रिलेट कीजिए। कैसे रिलेट करना वो मैं आपको सिखा देता हूँ। जैसे गवर्नर जनरल भारत के प्रथम कौन थे, ठीक है, वो भी पुरुष में याद रखना है। तो आप ऐसे याद रखिए, जो गवर्नर जनरल है वो आपका दोस्त है। दोस्त कहने का मतलब उस दोस्त का नाम क्या है, लॉर्ड विलियम्स बेटिक। उसको आप क्या कहते हैं हमेशा, जैसे मान लीजिए कोई आपका भतीजा है तो वो आपका मतलब क्या है, बेटिक नाम है, बेटिक, बेटिक एक नाम कल्पना कीजिए कि बेटिक नाम होगा, वो हमारा क्या है, वो गवर्नर जनरल बन गया, ठीक है। ऐसे शॉकिंग न्यूज़ दे दे के, मतलब ऐसे न्यूज़ दे दे के आप उसको मतलब याद कीजिएगा तो हमको विश्वास है कि आपको ये पूरा याद हो जाएगा। हम एक वीडियो बनाएंगे जिसमें पूरे राष्ट्रपति को कैसे याद करना है, एक कहानी के थ्रू आपको पूरा याद करा देंगे, लाइन से तम सीरियल वाइज हम आपको याद करा देंगे कि कौन सा राष्ट्रपति कब बना, ठीक है। उसके बाद दूसरे नंबर पे, तीसरे नंबर पे, चौथे नंबर पे कौन सा राष्ट्रपति, मतलब कितने नंबर पे वो कौन से स्थान, जैसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि भारत के पांचवें राष्ट्रपति का नाम बताइए, ठीक है, भारत के पांचवें मुख्यमंत्री का नाम बताइए, भारत के पांचवें उपराष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति सॉरी नहीं, इस तरीके से आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से जो क्वेश्चन पूछा जाएगा उसको हम एक कहानी के थ्रू उसको जोड़ेंगे। जैसे एक गांव में फलाना आदमी, फलाना नाम का आदमी रहता था, उसने फलाना को खीर खाते देखा। इस तरीके से हम क्वेश्चन को रिलेट करके अगले वीडियो में इस पर एक वीडियो बना देंगे, आप उसे समझ जाइएगा कि क्वेश्चन को कैसे रिलेट करना है। लेकिन आपको इस, इसका जो है, इसका भी हम एक और वीडियो बनाएंगे जिसमें कहानी के थ्रू सबको याद करा देना है। मेरा उद्देश्य ये है कि अभी आप इसको देख लीजिए कि कौन सा क्या है, ठीक है। उसके बाद हम कहानी के थ्रू सब चीज़ आपको याद करा देंगे। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा, ठीक है। फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।